करके देखें। पहला, निम्नलिखित संख्याएँ परिमेय हैं या अपरिमेय? पहला, वर्गमूल इक्यासी, दूसरा, ऋण वर्गमूल 625, तीसरा, वर्गमूल ग्यारह, चौथा, ऋण वर्गमूल इक्यासी बटे पच्चीस, पांचवा, तीन दशमलव दो तीन दो तीन दो तीन डॉट डॉट डॉट, छठवां, पाँच दशमलव सात शून्य सात शून्य शून्य सात शून्य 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 सात डॉट डॉट डॉट। प्रश्न दो, वर्गमूल पाँच वर्गमूल सात का संख्या रेखा पर स्थान निर्धारण कीजिए। तीन, संख्या रेखा पर ऋण वर्गमूल दो ऋण वर्गमूल पाँच का स्थान निर्धारित कीजिए। वास्तविक संख्याएँ। यदि हम सभी परिमेय और अपरिमेय संख्याओं को संख्या रेखा पर दर्शाते हैं तो क्या संख्या रेखा पर कोई संख्या बची रहेगी? नहीं। परिमेय और अपरिमेय संख्याओं को मिलाकर जो नया संग्रह प्राप्त होता है वे संख्या रेखा की सभी बिंदुओं को ढक लेगा। यह बड़ा संग्रह वास्तविक संख्याओं का है। वास्तविक संख्याओं पर संक्रियाएं। परिमेय संख्याओं का योग, व्यवकलन, गुणा, भाग की संक्रिया हम करते रहे हैं। हम देख चुके हैं कि परिमेय संख्याओं के योग व गुणा सदैव परिमेय संख्याएँ होती हैं। क्या अपरिमेय संख्याओं के बीच भी संक्रिया करने पर सदैव अपरिमेय संख्या प्राप्त होती है? इस उदाहरण को देखिए। वर्गमूल पाँच धन कोष्टक में ऋण वर्गमूल पाँच बराबर शून्य, वर्गमूल तीन गुणित वर्गमूल तीन बराबर वर्गमूल नौ बराबर तीन, वर्गमूल पाँच बटे वर्गमूल पाँच बराबर एक। इन सब में संक्रिया के बाद प्राप्त हुई संख्या अपरिमेय नहीं है, यानी अपरिमेय संख्याओं का योग, गुणा व भाग सदैव अपरिमेय संख्या नहीं होती है। करके देखें। पहला, आप भी कुछ अपरिमेय संख्याएँ लें और संक्रिया करके जांचें। दूसरा, कम से कम पाँच पाँच उदाहरण खोजें जहाँ संक्रिया के बाद अपरिमेय संख्याएँ न मिले। ऐसे भी उदाहरण सोचें जिनमें संक्रिया के बाद अपरिमेय संख्याएँ ही मिलती हैं। अपरिमेय संख्या पहचानना।
हम जानते हैं कि वर्गमूल तीन, वर्गमूल पाँच, वर्गमूल छः, वर्गमूल आठ, वर्गमूल दस आदि अपरिमेय संख्याएँ हैं। किंतु वर्गमूल एक, वर्गमूल चार, वर्गमूल नौ परिमेय संख्याएँ हैं। परंतु क्या पाँच धन वर्गमूल दो, वर्गमूल तीन ऋण एक, वर्गमूल पाँच बटे दो और ऐसी अन्य संख्याएँ भी अपरिमेय संख्याएँ हैं? आइए देखें। हम जानते हैं वर्गमूल दो बराबर एक दशमलव चार एक चार दो एक डॉट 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 वर्गमूल तीन बराबर एक दशमलव सात तीन दो शून्य पाँच डॉट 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 वर्गमूल पाँच बराबर दो दशमलव दो तीन छः शून्य छः डॉट डॉट डॉट। पहला, अतः पाँच धन वर्गमूल दो बराबर छः दशमलव चार एक चार दो एक डॉट डॉट डॉट। यह निरूपण अशांत है व अनावर्ती है। अतः पाँच धन वर्गमूल दो परिमेय संख्या नहीं है। दो वर्गमूल तीन ऋण एक बराबर कोष्टक में एक दशमलव सात तीन दो शून्य पाँच डॉट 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 कोष्टक बंद ऋण एक बराबर शून्य दशमलव सात तीन दो शून्य पाँच डॉट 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 अशांत और अनावर्ती दशमलव संख्या है। अतः वर्गमूल तीन ऋण एक अपरिमेय संख्या है। तीसरा, तीन वर्गमूल दो बराबर तीन गुणित कोष्टक में एक दशमलव चार एक चार दो एक डॉट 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 बराबर चार दशमलव दो चार दो छः तीन डॉट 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 अशांत और अनावर्ती दशमलव संख्या है। अतः तीन वर्गमूल दो अपरिमेय संख्या है। चौथा, वर्गमूल पाँच बटे दो बराबर दो दशमलव दो तीन छः शून्य छः डॉट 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 बटे दो बराबर एक दशमलव एक एक आठ शून्य तीन डॉट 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 अशांत और अनावर्ती दशमलव संख्या है। अतः वर्गमूल पाँच बटे दो अपरिमेय संख्या है।
इनसे क्या निष्कर्ष निकाला जा सकता है? निम्नलिखित उदाहरणों से हम कह सकते हैं कि एक परिमेय और एक अपरिमेय संख्या के बीच योग, अंतर, गुणा और भाग सदैव अपरिमेय संख्या होती है। माना ए तथा बी दो धनात्मक वास्तविक संख्याएँ हैं तो पहला ए वर्गमूल बी धन सी वर्गमूल बी बराबर कोष्टक में ए धन सी कोष्टक के बाहर वर्गमूल बी। दूसरा ए वर्गमूल बी ऋण सी वर्गमूल बी बराबर कोष्टक में ए ऋण सी बाहर वर्गमूल बी। तीसरा वर्गमूल ए गुणित वर्गमूल बी बराबर वर्गमूल ए बी। चौथा वर्गमूल ए बटे वर्गमूल बी बराबर वर्गमूल ए बटे बी। पांचवा कोष्टक में वर्गमूल ए धन वर्गमूल बी कोष्टक बंद, कोष्टक में वर्गमूल सी धन वर्गमूल डी कोष्टक बंद बराबर वर्गमूल ए सी धन वर्गमूल ए डी धन वर्गमूल बी सी धन वर्गमूल बी डी, जहाँ सी और डी वे धनात्मक वास्तविक संख्या हैं। छठवां कोष्टक में वर्गमूल ए धन वर्गमूल बी कोष्टक में वर्गमूल ए ऋण वर्गमूल बी बराबर ए ऋण बी। सातवां कोष्टक में ए धन वर्गमूल बी कोष्टक में ए ऋण वर्गमूल बी बराबर ए का वर्ग ऋण बी।